Subscribe नहीं करोगे तो मुझसे कैसे मिलोगे?
Hi everyone, welcome back my YouTube channel Vineeta Maurya Apni Rasoi. आज मैं आपके साथ स्ट्रॉबेरी आइसक्रीम की रेसिपी को शेयर करने वाली हूँ। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ में शेयर करें। तो आइए देखते हैं ये स्ट्रॉबेरी आइसक्रीम कैसे बनेगी। स्ट्रॉबेरी आइसक्रीम बनाने के लिए हमने यहाँ पर WeikFieldFreezeicecreammixpowder ले रखा है। ये मार्केट में आपको ईज़िली मिल जाएगा। आप किसी भी फ्लेवर का Icecreampawder ले सकते हैं। अब हम Icecreampawder को इस पतीले में ट्रांसफ़र कर देंगे। इसे डालने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे दूध। हम इसमें थोड़ा-थोड़ा दूध डालते हुए इसका एक घोल तैयार करेंगे। हमने यहाँ पर फुल क्रीम हाफ लीटर दूध ले रखा है। दूध को हम थोड़ा-थोड़ा डालते हुए इस तरह से चलाते हुए इसका एक घोल तैयार कर लेंगे। आइसक्रीम का घोल तैयार करने के लिए हमने यहाँ पर नॉर्मल टेम्परेचर का दूध लिया है। आप यहाँ पर ठंडे दूध का इस्तेमाल मत करिएगा। और ये हमारा आइसक्रीम का घोल रेडी हो चुका है। अब इसे हम गैस पर रख देंगे कुक होने के लिए। हम इसे मीडियम टू लो फ्लेम पर कुक करेंगे, हाई फ्लेम पर नहीं कुक करेंगे। इसे हम कंटिन्यू चलाते रहेंगे। इसमें हमने शुगर का इस्तेमाल नहीं किया है क्योंकि Icecreampawder में पहले से शुगर ऐड है, तो हमें इसमें एक्स्ट्रा शुगर डालने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। अब हम आइसक्रीम में ऐड करेंगे दूध की फ्रेश मलाई। आप बहुत पुरानी मलाई का इस्तेमाल मत करिएगा क्योंकि उसमें से स्मेल आने लगती है। मलाई डालने के बाद इसे हम अच्छे से मिला देंगे। आप यहाँ पर दूध की मलाई की जगह पर अमूल की फ्रेश क्रीम का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। क्रीम डालने से हमारी जो आइसक्रीम का टेस्ट है बहुत ही क्रीमी आता है, एकदम मार्केट जैसी आइसक्रीम बनके तैयार होती है। और ये देखिए हमारे आइसक्रीम के बैटर में उबाल आना शुरू हो गया है। अब इसे हम कंटिन्यू चलाते रहेंगे इस तरह से। और ये हमारा आइसक्रीम का जो घोल है ये पके रेडी हो गया है, काफ़ी गाढ़ा हो गया है। अब हम गैस को ऑफ कर देंगे और इसे हम पूरी तरह से ठंडा कर लेंगे। और ये हमारा आइसक्रीम का घोल अच्छे से ठंडा हो गया है। ठंडा होने के बाद ये और भी थिक हो गया है। अब इसे हम इस कंटेनर में ट्रांसफ़र कर लेंगे। आप कोई भी कंटेनर ले सकते हैं। हमने यहाँ पर ये इस तरह का कंटेनर लिया है। कंटेनर में डालने के बाद फिर हम इसे रखेंगे तीन घंटे के लिए डीप फ्रीजर में सेट होने के लिए। आइसक्रीम के बैटर को हमने इस कंटेनर में ट्रांसफ़र कर लिया है। अब इसे हम डीप फ्रीजर में रखेंगे तीन घंटे के लिए सेट होने के लिए। लीड लगाकर इसे हम रख देते हैं तीन घंटे के लिए। तीन घंटे बाद हम फिर से मिलते हैं। तीन घंटे हो चुके हैं और आइसक्रीम हमारी सेट हो चुकी है। हमें इसे पूरी तरह से नहीं जमाना है। जब ये फिफ्टी परसेंट जम जाए तभी इसे हम फ्रीजर से बाहर निकाल लेंगे। अब इसे हम एक मिक्सी जार में डालकर इसे अच्छे से ब्लेंड कर लेते हैं। इसे इस तरह से ब्लेंड करने से हमारी जो आइसक्रीम का टेक्सचर है बिल्कुल बाजार जैसी ब्रिक वाली आइसक्रीम का टेक्सचर हो जाएगा।
आइसक्रीम को हम इस ब्लेंडर जार में डालकर अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे और ये हमने आइसक्रीम को पाँच मिनट तक अच्छे से ब्लेंड कर लिया है। बहुत बढ़िया इसका टेक्सचर आया है। अब हम वापस उसी कंटेनर को फिर से लेंगे और आइसक्रीम को हम कंटेनर में ट्रांसफ़र कर देंगे। इसे ट्रांसफ़र करने के बाद हम क्या करेंगे, इसे हल्का सा टैप कर देंगे ताकि जो इसमें एयर बबल्स बने हों वो हट जाएं और आइसक्रीम हमारी बढ़िया से सेट हो। अब इसे हम एक एल्युमिनियम फॉइल पेपर से कवर कर देंगे। कवर करने से हमारे जो फ्रीजर की बर्फ़ है वो आइसक्रीम पर नहीं आएगी और आइसक्रीम हमारी अच्छे से सेट हो जाएगी। आप यहाँ पर किसी प्लास्टिक शीट का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इसे हम लीड लगाकर आठ घंटे के लिए डीप फ्रीजर में रख देंगे सेट होने के लिए। आठ घंटे बाद हम वापस फिर से मिलेंगे। आठ घंटे हो चुके हैं और आइसक्रीम हमारी अच्छे से सेट हो गई है। इसे आठ घंटे से ज़्यादा समय भी लग सकता है, डिपेंड करता है आपके फ्रीजर के टेम्परेचर पर। अब हम कवर को हटाकर आइसक्रीम को चेक कर लेंगे। आइसक्रीम हमारी बहुत बढ़िया से सेट हुई है। ये देखिए बहुत बढ़िया से ये सेट हुई है। अब हम आइसक्रीम को सर्व कर लेंगे। आइसक्रीम को हम इस आइसक्रीम कप में सर्व कर रहे हैं। आइसक्रीम हमारी बहुत बढ़िया से सेट हुई है, इसका टेक्सचर बहुत ही बढ़िया आया है। आइसक्रीम को सर्व करने के बाद हम इसकी गार्निशिंग करेंगे कटे हुए पिस्ता, टूटी फूटी और फ्रेश पुदीने की पत्ती से। आप अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग इसे किसी भी ड्राई फ्रूट से गार्निश कर सकते हैं। आप मुझे मेरे फेसबुक और इन इंस्टाग्राम पेज पर भी फॉलो कर सकते हैं। लिंक मैंने वीडियो के लास्ट में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। और ये हमने आइसक्रीम को अच्छे से गार्निश कर लिया है। आइसक्रीम तैयार है सर्व करने के लिए। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को ढेर सारा लाइक दीजिएगा और साथ ही अगर आप हमारे चैनल में नए मेहमान हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा इसी तरह की नई वीडियो देखने के लिए। और मुझे कमेंट करके ये भी बताइएगा कि आगे आप कौन सी नई रेसिपी देखना चाहते हैं। Thank you.